अब यहाँ पे इन केमपर बंदों की ये बात सुनने के बाद ना मैं कसम खा लेता हूँ कि चाहे कुछ भी हो जाए इन्हें पेले बगएर मैं कहीं नहीं जाने वाला यहां से तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत या आपका एक बहुत ही जादा बहुत ही जादा गलत सीन से भरे पड़े पबजी दो मुपाइल की इंपली वीडियो में और देखो यार आपने कई बार देखा होगा प्लेन में भाईया चिलाते रहते लोग यार इधर आजाओ तुमारी बेटी बना देंगे लेकिन हमारे साथ जो होता है वो बहुत या लग होता है तीन चार कैमपर लोग हमको चैलेंज दे देते हैं बिलकुल अब ये बाईसियोन जैसी गन यार मेरे को बिलकुल पसंद नहीं है लेकिन देखो निहत्ता और नंगा होने से बढ़िया यार बाईसियोन हो हाथ में तो बाईसियोन से यहाँ पे तीन तीन बंदे इसी घर पे गुशे पड़े होते हैं तीनों की पेटी बन चुकी है और यहाँ पे यार मैं आराम से बाउट को पेल ला था नजाने इन दोनों बंदों को क्या ही जोश चड़ता ये बाउट के साथ साथ पीछे आ जाते हैं और मेरे को पेलने लग जाते हैं खेर इनका एक बंदा पेल दिया एक बंदा सीड़ी उपे है और देखते देखते इन जो सीले बंदों की भी पेटी बन जाती है मैं सही में बता रहो यार मुझे लगा बाउट के पीछे एक और बोटा रहा होगा अब वो बाउट तो कदू नियोते दो दो बंदे आ जाते हैं और जैसे तैसे में या जिन्दा हूँ तो इनकी पेटी बनाई इन्हें लूटना चालू करता हूँ और उतने में ही इनका दोस्त बदला लेने इसी घर पे आ जाता है लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं यू डिक्शनरी आप की जिसके मदद से अगर आपकी अंगरेजी सस्ती है तो आप उसे महेंगी बना सकते हैं और इसकी सब translate की मदद से उसे हिंदी या फिर कोई भी language में translate कर सकते हैं और आप भी चौड़ चौड़ में उसे अगर अंगरेजी में message करते हो लेकिन आपको डर लग रहा होता है कि यार कहीं आपका grammar खराब नहीं तो भीजती हो जाएगी तो आप अपने message का grammar भी check कर सकते हो grammar feature की मदद से और जो भी गलतिया होंगी ये सब कुछ सही कर देगा तो यार इस खतरनाक एप को try करना मत भूलना इस एप की link description में होगी बिल्कुल top में जाओ यार अपने अंगरेजी भी बहंगी बनाओ और यार इतना खतरनाक प्रीफायर देता ये बंदा की क्या ही बताऊं सारी की सारी गोली दिवारों पे पिल देता ये और जब तक अंदर आता है यार मेरे ख्याल से गोली खतम होने वाली थी खेर जो वियो इनका एक और जोसीला दोस ठिल चुका है यार लेकिन एक बंदा अभी भी बाकिया इस टीम का और यहीं दिवार पे खड़े हैं हमारे भाई तो हम भी भगते आगे और अखिर कार जाकी ये जो सिली स्कॉर्ड खतम हो जाती है वह या हर एक बंदा इस स्कॉर्ड का पूरे जोस में था लेकिन यार मैं आलस आलस में कवर ले लेके खिलता हूँ और चारू की बेटी बन जाती है अब इन्हें पेलने के बाद मुझे लगता है यार देखो जादा तर बंदे आते हैं ये होटी रॉप पे लेकिन जब से सीजन खतम होने का वाया है हारे एक सुकॉर्ड पहुंची होती है यहां पे इसलिए और बंदे जिन्दा है अभी अब ये पबजी में यार जादा तर बंदे ठीपी पी लेके देखते हैं लेकिन हमारे ये भाई पूरा का पूरा सकूप खोलके इधर की तरफ देख रहे होते हैं तो मैं धेड़ पैड उस बंदे को नौक करता हूँ और यार उस घर पे रस करने की बहुत जोड़ से इसका मतलब यार भाई ने केंप लगा दिया है वो भी खतरनाक वाला देखो ये चीज मैं जिंदगी में कभी नहीं समझ पाऊंगा अगर बंदों को केंप ही करदा है तो यार क्यूं क्या जरूरत है यसी जगव पे आने की और मेरे को नहीं बता आपको आवाज आ रही है क खैर इस केंपर बंदे की तो पेटी बना दी खतरनाक था ये बंदा अब बाकी टीमेड्स की वारी और इसके यार बाकी टीमेड्स लोग बिलकुल उसी की तरह नहीं होते हैं एक बंदा नीचे चौड पे रस करता है लेकिन यार यहीं पे मैं ठीपी पी लेके खड़ा था तो भाई को भगते भगते पेल देता हूँ और बंदा बचने के लिए पीछे जाने की कुछिस कर रहा है अब हमारे भाई पीछे की तरफ तो भगते लेकिन यार उनके मुझे सामने दरवाजा बन कर रखा होता है तो कोई भी नहीं आता हूँ उसे बचाने अब मुझे इसके टीमेट के फुटिश टैप आते हैं और वो जो सामने कमरा है न वहीं पे छुपके बैठा ये बंदा तो मैं नेट खीच के फेट देता हूँ अंदर और इस टीम का एक आखरी बंदा बाकी होता है जो ओपन में बोटो की पेटी बना रहा होता है और यही होता है जब आप बेचारे बोटो उपे अंधा त्याचार करते हो पेटी बना के रख दी उसने खैर उसकी मैंने पेटी बना दी और पेटी बना बना के मेरी 13 किल हो जाती है अब देखो उतरते ही 13 किल हो गई तो यार 30 किल करने की इच्छा बहुत जोर से जाग जाती है खैर मैं रूजोग जा रहा होता हूँ और यहाँ पाड़ी पे गाड़िया दिखती है अब यहाँ पे मैं उस तीसरे बन्दे को हलवे में नौक कर सकता था बिल्कुल मजाक में लेकिन भाईया यह जो खुजिली है ना यह पीक पाग दबाने की इसके चक्कर में मैं 40 गूली लगाता हूँ भाईया आधी गूली भी नहीं लगती उसे और इसी के चकर में वो यार रिवाईव अगेरा दे देगा और समोग भी बना दिये इनने तो मैं बोलता हूँ कोई न यार देखो सस्ता सप्रे है क्या ही कर सकते हैं दो बंदे ऐसे ही नौक पड़े हैं क्यो ना गुश के पेला जाए तो मैं देड़ पैड़ अपनी गाड़ी में बैठता हूँ और ले चलता हूँ पहड़ी के उपर अब यहां पे दो बंदों की तो मैं पेटी बना देता हूँ लेकिन यार जहां तक मेरे को पता है इनके एकाथ बंदे रिवाइब हो चुके हैं तो अब समोक में एजजस करना पड़ेगा अब यह जो समोक में एजजस मैंने किया यार मैं पहले बिल्कुल नहीं करने वाला था मैं सोच रहा था थोड़ा और लेफ्ट जाओंगा फिर देख के बंदे को पेलूँगा लेकिन यार वो बंदा अंधी गुली चलाए जा रहे एकेम की तो मैं बोलता हूँ यार वो समोक में एजजस करने की कुशिस कर रहा है तो क्यों ना मैं भी ये कुशिस करूँ और समोक में एजजस हो भी जाता है खैर उसी के साथ यहां जोर्ज की तरफ जोन बन रहा होता है और आगे 200 कोड के बंदे आपस में लड़ रहे होते हैं और यार गाड़ी इतनी होती है यहाँ पे कि क्या ही बताओं और हमारे इस भाई को ये लेफ्ट राइट खिलने का बहुत ज्यादा सोक होता है यार पहले मैं लेफ्ट भग के गया एक तो यहाँ दो दो गाड़ी ठुकी पड़ी है जब तक मैं लेफ्ट में पहुंचता हूँ यहाँ पे आता है और मेरे टिमिट की पेटी बनाने की तयारी करता है खैर इसको तो जैसे दैसे पेल दिया और यार आप तयार हो जाओ क्योंकि वो जो केंपिंग वाला सीन में बताया था ना वो बहुत जल्द होने वाला है इसी घर में होने वाला है और मेरे ख्याल से आप समझ गए होगे कि कैसी केमपिंग चल लिया यहाँ पे अब जब मैं यहाँ इस गर पे रस कर रहा हो तो यार मैं पूरे जूस में होता हूँ किल भी बढ़िया हो चुकी है और बंदे भी बढ़िया तरीके से मिलने हैं और मैं बहुत खुशी से रस कर रहा होता हूँ लेकिन जब मैं इस गर के अंदर आता हूँ और ये चीज़ देखता हूँ न यार कसम से रोने कामन करता है नजाने क्यों करते हैं ये लोग ऐसी हरकत और यहां पर अगर मैं गल्ती से नो को जाता न यार मेरी सीधा यही पर पेटी बनती क्योंकि मैंने चौड में नेड ले रखा था आतमें खैर अब दुबारा कुछिस करता हूँ मैं और यार जहां तक मेरे को पता है आपको नेड भटने की आवाज नहीं आयोगी मुझे नहीं पता है यार ये रिकॉर्डिंग का क्या सीने कभी आती है आवाज कभी नहीं आती नेड की खैर जो वियो उपर बंदा नेड से ठिल जाता है लेकिन यार अब मैं कुछ भी नहीं उखाड सकता लेकिन जब उखाडेंगे न एक साथ उखाडेंगे और यार मेरे ऐसे सीनों रखें कि मैं दूर भी बंदे नौक कर रहा हूँ अंदर वाले बंदे भी नौक कर रहा हूं लेकिन किल्ग किसी की नी ले पाart हूं चैर यहां पर मैं थोडी देर ओर रुखता हूँ… क्या पता यह लोग रस करदे नीचे अब यह लोग नीचे रस तो कद्दू भी नहीं करते लेकिन यार यह अपना माइक जरूर खोलते हैं और आप खुदी सुनो यह क्या बोलते है माइक में सुना यार है हम आजया कहो वह कहा ह जैप आलो हम आया हर आप मैं हरा जुछ कर लिट अ ढटर जरो हुर आप हम अम आप कराहर है आरणिा केजत करीम तर रा के था जर वाई झालो औ Allahlawड ए मुझालो आहलो… वोह ई Bald yeah 알им.. पुझालो आहलो आहलो आहलो.. आहलो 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 आच केंश मुझालो आखכंश करेंव वोहह। सहु यज सु भूहotic statistिर अच्छ demasiado हमुच्छ चल लोटि आख़। मैंहलो आहथ आहलो आहलो ू। अब यहाँ पे इन केमपर बंदों की ये बात सुनने के बाद ना मैं कसम खा लेता हूं कि चाहे कुछ भी हो जाए इन्हें पेले बगैर मैं कहीं नहीं जाने वाला यहां से अब जब यह गाड़ी हम पे रस करते हैं यार ये लोग इतने जादा खूस होते हैं कि क्या ही बताऊं मतलब इनकी आवाज में जो खुसी जलक रही थी न वो बहुत अलग लेवल पे थी और इनका कोई एग बंदा यार नीचे किसी और को पेल देता है और उसे ये लगता है कि यार हम ठिल गए लेकिन हम यहीं पे जिन्दा बैठे हैं अब ये लोग उपर बैठे बैठे फलेर भी चला देते हैं लेकिन लूटने के लिए कोई भी नहीं आएगा उस फलेर को क्योंकि यार नीचे आ गए तो हम पेटी बना देंगे इनकी और इन में से यार कुछ-कुछ बंदे बिलकुल मेरी तरह ढीट है ठीक उसी कमरे में मैंने एक और बंदा पहले नौकिया था वो नौक होने के बावजूद भी एक और बंदा उनका उसी कमरे में बैठा होता है अब मैं उसे नौक कर देता हूँ लेकिन यार पेटी ना बना पाया और देखते ही देखते हमारे नेट भी खतम हो जाते हैं लेकिन कोई दिक्कत नहीं यार बस मैं ये चाहता हूँ कि यहां से चून अड़ जाए एक बार अब देखो यार मैं तो इधर उधर बंदे पेलने की कुशिस कर रहा हूँ तो हूँ लेकिन हमारे भाई इंतेजार कर रहे होते हैं इंतेजार कर रहे होते हैं कि यार एक बार बस एक बार के लिए जोन इधर से हड़ जाए फिर हम जो इनकी पेटी बनाएंगे बहुत दे जाती है और सही बता रहूं पहली बार मुझे जिन्दगी में इस बात की खुशी हुई कि यार जोन मेरे पे नहीं बना क्योंकि अगर मेरे पे बनता तो इन पे भी बनता और ये उपर बैठे पड़े हैं और देखो एक बंदा सीड़ी में आया होता है इनका और मैं उस बंदे के बगल पे गोली चलाता हूँ यार भाई डर जाते हैं और मेरे ख्याल से वो बोल रहा हुता है कि यार गोली आ गए अंदर की तरफ यार मैं अंदर आ गया ना जाने क्या ही सिंचन राय है इनके पाया लेकिन मैंने इतना सुन लिया कि भाईया मुवमेंट मत दो, ठीक है ताकि फूटिश टैप ना आए या ना जाने क्या हो, अगर आपको समझ आया तो मुझे कमेंट में जुरूर बताना, खेर ये लोग उपर कैम्प करके बैठे हैं और उसके उपर से मॉमेंट भी नही देना चाते, यार मैं कैसे इनकी पेटी बनाऊं, और जो आखिर कार हम चाहते होते हैं, वो आखिर कार जाके होई जाता है, हाँ जोन इनसे हट चुका है, अब यार इनकी जो ही पेटी बनाएंगे न, यार मैं क्या ही बताऊं, अब देखो इन तीन चार बंदों को पेलने क जो खुसी होगी न वो 30 किल करने से ज़्यादा खुसी होगी और मैं मजाग भी नहीं कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं इंतिजार कर रहा हूँ तो क्यूंकि या तो यह जोन से ठेलेंगे या तो मेरी गोलियों से और एक चीज जरूर होनी है तो यहाँ पर मैं इंतिजार करता ह लेकिन उतने में ही सीन क्या होता है यार हम ओपन में होते हैं और इधर उधर गाड़िया आना चालू हो जाती है और यार इस चत पे बैठे बंदे को यार नो करके जो खुसी मिले ना मैं सही में आपको बतानी पा रहा हूं समझो आप घर पे बैठे हुए हो और एक साधी का कार्ड आ जाए घर पे यार फ्री का खाना उस लेवर की खुसी हो रही थी मुझे और देखो यार नो करने से कद्दू कुछ नी वने वाला इनकी तो पेटी ही बनानी पड़ेगी और अखिर कार जाके जोन भाईया आना चालू करते हैं और जोन के साथ साथ ये भी आते भगते हुए यार जोन भाईया खाए बना मरी यारा आए वाउ वाउ तोंचार है यारा खाए लांसतर वाली यार जोन केंदर ली चावड़ेगी अब देखो एक आखरी बंदा बाकी है और जो बंदे गरों पे कैम कर रहे थे वो उपन में क्या करेंगे और जहां तक मेरे को पता है इन भाई लोगों का एक ही नारा था जहां पे भी जाओ कैम्प बिचाओ ठीक है मतलब घर पे बैटे हैं वहाँ पे कैम्प बिचा रखा है उसके उपर से जब बाहर पे आए ये निकी कहीं ठीपी पी ले लू बंदे ने लेट के कैम्प बिचा द होगे तो यार जब ये घर पे थे क्या ही आवाज थी भाई आवाज मैं चौड दिखाई दे रही थी कि हम हम ही हैं यहां के लेकिन यार जैसी ये लोग ओपन में आए यार आवाज बिल्कुल ठीक ही टैप पड़गी दीरे से बोलने लगा बंदा और मेरे को लगता है इनक का माइक भी ओल पर है क्योंकि इनकी सारी बाते हमें अच्छे से सुनाई दे रही थी खैर ये सारे के सारे केमपर ठिल जाते हैं और जो कसम में खाके बैठा था वो पूरी हो जाती है और अखिरकार मैं जैन से जा सकता हूं बाकी सापों को पेलने सापी बनें सारे अध्रियों लगा है और आउट पंच बाते है रहा है अब यहां पे वन बड़सीज वन चलाए कता है और उसके उपर से उस सापने गिल्ली सूट भी पहना है और यार मानो याना मानो गिल्ली सूट वाले बंदों को ढूणने में न दिकत काफी ज़्यादा बढ़ जाती है अब देखो यार मैंने कई सापों को खड़े खड़े मारा है आज मैं सोचता हूँ क्यों न साप को साप की तरह डसके देखा जाए देखते क्या सीन होंगे और आगे कहीं लेटा है ये साप और यहां पे तुमारा भाई साप के ठीक मूँ के सामने साप बनता है और उसी साप को डस लेता है बहुत निकलत यार वो साप भी बोला होगा यार ये तो मेरे से भी खतरनाक साप निकला तो बस भाई आज को वीडियों में बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए देखो जाते जाते वो कैंपर बंडू को पेलने के लिए लाइक मत भूला यार ढोग थोका पिटी खरके निला टैप कर दो और जैसा कि मैंने बोला हिता यार अगर आप camping ही करते रहोगे तो जब camping नहीं कर पाऊगे ना तब बहुत गलची नूँगे आपके साथ जैसा कि उनके साथ हुआ जो उनने धोका दे दिया भगते वे आए वो बेवोकुफों की तरह और मैंने तीनों की पेटी बना दी और सही बता रहा हूँ वो तीन पेटिया जो बनाई ना वो इस तीस किल जो मैंने की है उसके बिलकुल बराबर है मजा टैप आ गया तो बस भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सबस्क्राइब और भी ऐसे गलत सीन गलत पंगे और सश्ती कमेंटरी के लिए तो खल मिलते है यार बाई बाई झाल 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 झाल